जहां एक तरफ नीतीश कुमार लगातार विपक्ष को एकजुट कर रहे हैं ताकि भाजपा को हराया जा सके, वहीं दूसरी तरफ उनके लिए मुसीबत बनते जा रहे हैं पप्पू यादव। जी हां, पप्पू यादव लगातार ये प्रयास कर रहे हैं कि उनको इंडिया गठबंधन में शामिल कर लिया जाए और अगर इंडिया गठबंधन में शामिल नहीं किया जाएगा तो एक दल को काफी नुकसान होगा जिसका नाम है जेडीयू। और जेडीयू को कैसे नुकसान होगा विस्तार से आपको समझाएंगे, लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है, आप जनता जंक्शन पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब आते हैं कि आखिर पप्पू यादव से नीतीश कुमार को क्या नुकसान होगा। पप्पू यादव जिन जिन लोकसभा पर अपना दावा ठोक रहे हैं, जिन जिन लोकसभा से अपनी तैयारी कर रहे हैं, ये बता रहे हैं कि उन उन लोकसभा पर वो उन वहां के वर्तमान सांसद को नुकसान पहुंचा सकते हैं और जो सांसद वहां से हैं उनका जिक्र हम करेंगे और आपको बताएंगे कि पप्पू यादव आखिर नीतीश कुमार को किस किस लोकसभा में नुकसान पहुंचाएंगे। सबसे पहले कि 2024 में भाई लोकसभा का चुनाव है और पप्पू यादव प्रयास कर रहे हैं कि उनको इंडिया गठबंधन का सदस्य बना लिया जाए, उनको इंडिया गठबंधन में शामिल कर लिया जाए। और पप्पू यादव लगातार आपको पूर्णिया, सुपौल और उसके बाद आपको मधेपुरा, कटिहार, इन तमाम लोकसभाओं का दौरा कर रहे हैं और इन तमाम लोकसभा में वो दावा कर रहे हैं कि अगर पप्पू यादव अकेले लड़ गए इन लोकसभा में से किसी भी लोकसभा में, दो लोकसभा में अगर लड़ गए पप्पू यादव, तो वहां के जो उम्मीदवार होंगे, जो प्रत्याशी होंगे, उनको काफी नुकसान पहुंचाएंगे। और वो उम्मीदवार और प्रत्याशी इंडिया गठबंधन के ही होंगे, क्योंकि यादव पप्पू यादव हैं और यादव किसके वोटर हैं? यादव तो इंडिया गठबंधन के ही वोटर हैं। यादव जो है वो तो आपको भाजपा को वोट करेंगे नहीं, यादव जो है वो भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार को वोट करेंगे नहीं, वो या तो इंडिया गठबंधन के उम्मीदवार यानी कि नीतीश कुमार के जो उम्मीदवार होंगे उनको वोट करेंगे या फिर पप्पू यादव को वोट करेंगे। और पप्पू यादव को अगर यादव वोट करेंगे तो नुकसान इंडिया गठबंधन को होगा। तो ऐसे में आपको पूर्णिया, सुपौल, कटिहार, मधेपुरा, इन चारों जगहों पर नीतीश कुमार के सांसद हैं, जेडीयू के सांसद हैं इन चारों जगहों पर। और इन चारों जगहों पर नीतीश कुमार फिर से अपने उम्मीदवार को उतारने वाले हैं 2024 के लोकसभा चुनाव में। और अगर नीतीश कुमार यहां से अपने उम्मीदवार को उतारते हैं और उसके बाद पप्पू यादव वहां से मैदान में उतरते हैं और अपने उम्मीदवार को उतारते हैं, तो ये यकीन मानिए कि पचास हजार से लेकर पचास साठ हजार वोट तो पप्पू यादव काट ही देंगे। दस बीस हजार, चलिए दस से बीस हजार अगर पप्पू यादव वोट काट देते हैं तो फिर वहां के प्रत्याशी की हार हो जाएगी। ऐसे तो और देखा जाए तो नीतीश कुमार लगातार अपने क्षेत्र को मजबूत करवा रहे हैं, अपने प्रत्याशियों से कह रहे हैं कि आप भाई घूमिए, क्षेत्र में जाइए, मजबूत करिए। लेकिन पप्पू यादव सुपौल और कटिहार, पूर्णिया, मधेपुरा में तो कैंप करके बैठे हुए हैं, पूर्णिया में तो एकदम कैंपे करके बैठे हुए हैं, मधेपुरा भी लगातार जा रहे हैं, कटिहार जा ही रहे हैं, सुपौल जा ही रहे हैं। और इनका दावा है कि इन चार पांच सीटों पर, ऐसे भी पप्पू यादव लगातार कह रहे हैं कि पांच से दस सीटों पर हम इतने मजबूत हैं कि अगर इंडिया गठबंधन में हमको शामिल कर लिया जाए तो इंडिया गठबंधन को काफी फायदा होगा। और देखा भी जाए तो यादवों में पप्पू यादव का एक चेहरा बन चुका है। यादव जो है वो पप्पू यादव को भी अपना नेता मानते हैं और अगर मधेपुरा के यादव जो हैं वो नाराज होकर पप्पू यादव को वोट कर देते हैं तो नुकसान किसको होगा? जेडीयू के उम्मीदवार को होगा। वहां से मधेपुरा में अभी वर्तमान में तो जेडीयू का सांसद है और कहा भी जा रहा है कि वहां पर नीतीश कुमार अपने उम्मीदवार को उतारेंगे, सुपौल में अपने उम्मीदवार को उतारेंगे, कटिहार में, पूर्णिया में, इन तमाम जगहों पर वो अपने उम्मीदवार को उतारेंगे। तो वहां के जो यादव हैं वो नाराज होकर पप्पू यादव को वोट करेंगे और जब पप्पू यादव को वोट करेंगे तो फिर इंडिया गठबंधन को नुकसान होगा और हो सकता है कि इन दोनों की लड़ाई में भाजपा बाजी मार जाए, इन दो ये इन दोनों को लड़ाकर भारतीय जनता पार्टी आगे निकल जाए। और अब देखिए क्या होता है, पप्पू यादव तो लगातार प्रयास कर रहे हैं कि उनको इंडिया गठबंधन में शामिल कर लिया जाए, किसी तरीके से उनको इंडिया गठबंधन में रख लिया जाए, लेकिन इंडिया गठबंधन का कोई सदस्य राजी नहीं हो रहा है। और शायद ये भी कारण एक है कि Tejashwi Yadav राजी नहीं हो रहे हैं कि Tejashwi Yadav देख रहे हैं कि हमको थोड़ी नुकसान होगा, नुकसान तो नीतीश कुमार को होगा, तो जब शामिल नहीं किया जाए। और अब आगे अगर शामिल नहीं किया जाएगा तो पूर्णिया और उसके बाद कटिहार नहीं तो सुपौल, इन तीनों जगहों पे पप्पू यादव जो है, चार सीट जो है सुपौल, पूर्णिया, कटिहार, मधेपुरा, इनमें से दो जगहों पर पप्पू यादव चुनाव लड़ेंगे और अगर दो जगहों पर लड़ेंगे तो फिर नीतीश कुमार को काफी नुकसान होगा। अब आगे देखिए क्या होता है। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे जनता जंक्शन।